Hello friends, welcome to my channel. सबसे पहले तो अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आज हम बनाएंगे यह Red and White कलर में बेल के स्टाइल की एक साल के बच्चे के लिए Christmas के लिए स्पेशल कैप। इस कैप को यहाँ गोलाई से 16 इंच बनाया है, जिसमें 52 फंदे डाले हैं। चलिए आइए इस कैप को बनाना शुरू करते हैं। इस कैप के लिए मैंने नौ नंबर बेबी वूल का यूज़ किया है। नौ नंबर की सिलाई में 52 फंदे डालकर 40 फंदों की यह सीधी उल्टी सीधी उल्टी चार सिलाइयाँ की हैं और 10 फंदे उल्टे बुने हैं। अब डिज़ाइन शुरू करते हैं। एक फंदा वाइट कलर से बुन लिया है और एक फंदा अब हम Red कलर से बुनेंगे। जो आपने कैप में एक बेल का डिज़ाइन देखा है वो सीधी साइड से ऐसे उल्टे फंदे बुनते हुए हम बना रहे हैं। एक फंदा Red कलर से और फन राइट वाइट कलर से ओवरलैप करते हुए red white red one by one, एक Red एक वाइट, उल्टे फंदे की तरह बुनते हुए और धागे को एक दूसरे से ओवरलैप करते हुए ऐसे हम डिज़ाइन को डाल रहे हैं। नीचे हमारी चार सीधी उल्टी सिलाइयाँ हैं Red कलर की और वाइट कलर हम इस बेल को डालने में बुन रहे हैं। एक फंदा Red कलर से, एक फंदा वाइट कलर से। ये हम दूसरी साइड आ गए हैं। फोर्टी फंदों में, चालीस फंदों में हमने यह डिज़ाइन डाला है। एक एक फंदा हमारा उतारने का है और दस फंदे ही है उल्टे बुन रहे हैं, जिन्हें हम एंड तक उल्टा ही बुनेंगे दोनों साइड से। यह रॉन्ग साइड है, उल्टी साइड से हम उन फंदों को उल्टा ही बुन रहे हैं। यह हमारा दस फंदे हो गए और ये डिज़ाइन हो गया। यह हमारी Red ऊन है और यह पीछे करेंगे इसे हम। अब ये हमारी वाइट ऊन है। Red फंदे को हम Red कलर से ही बुनेंगे और वाइट कलर के फंदे को हम वाइट कलर से बुनेंगे। बस आप ये ध्यान रखिएगा कि रॉन्ग साइड से हम सीधी बुनाई की तरह बुन रहे हैं Red फंदा रेड वूल से और वाइट वाइट वूल से ही बुनेंगे। एक फंदे का डिज़ाइन है, दो सिलाइयों में यह डिज़ाइन आपका डल जाएगा और सुंदर सी Christmas की लीव्स की जैसी ये आपकी बेल बनेगी। और कैप तो आपने देखा बिल्कुल बेल की शेप की है। इसी तरीके से पूरी सिलाई हम धागे को ओवरलैप करते हुए और एक एक फंदा Red and white बुनते हुए अपनी सिलाई को कंप्लीट करेंगे। हमारे अब रेड कलर स्टार्ट हो गया है। अब ये सारे फंदे हम रेड कलर से बुनेंगे। यह देखिए नीचे एक बेल डल चुकी है जो हमने एक बार सीधी साइड से बुनी और उल्टी साइड से हमने सीधे फंदों की तरह बुनी। अब इन 40 फंदों को हम पूरा सीधा ही बुनेंगे। यह सीधा उल्टा ऐसे ही बुनेंगे और 10 फंदे हमारे ऊपर उल्टे उल्टे हैं। यह हमारी सिलाई सीधी साइड से कंप्लीट हो रही है। 10 फंदे हमारे ये उल्टे। 52 फंदे 9 नंबर की सिलाई में दो फंदे उतारने के, 40 फंदे डिजाइन के, 10 फंदे उल्टे। ऐसे सीधी उल्टी हमारी दो सिलाई अब हम कर लेंगे। फिर एक टर्निंग पॉइंट है जिसे अब आप आगे वीडियो में देखेंगे। यह हमारी अब तीसरी रेड कलर की सिलाई बुन रहे हैं। हम छह सिलाइयाँ बीच में सीधी उल्टी बुनेंगे और दो में यह डिज़ाइन डालेंगे। यह हमारी अब तीसरी सिलाई है। डिज़ाइन के बाद हमने एक सीधी उल्टी और ये तीसरी सिलाई सीधी बुन रहे हैं। इसमें आपने क्या करना है कि ये जो 40 फंदे हैं इनको आप सीधा बुन लेंगे और एक बार ये हमारा एक हो गया और ये 10 फंदे जो हैं इनको हमने अब बुनना नहीं है। यहाँ से अब हम टर्न हो जाएंगे, इन्हें मत बुनिएगा। तीसरी सिलाई में वापस घुमा लीजिएगा वहीं से सिलाइयों को और प्रॉपर जैसे उल्टी सिलाई बुनते हैं ऐसे ही बुन लीजिएगा। यह देखिए धागा थोड़ा टाइट रखिएगा और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बुनिएगा। यह हमारी हो गई अब रेड कलर की चौथी सिलाई। छह सिलाइयों का हमने गैप कर रहे हैं। अब ये पांचवी हमारी सीधी सिलाई बुन रहे हैं हम।
इसे सीधा ही बुनेंगे। बहुत सुंदर। ये आ गए हम उन दस फंदों के पास। ये हमारा प्लेन लास्ट फंदा और अब हम इन दस फंदों को बुन लेंगे। धागा थोड़ा टाइट ही रखेंगे। ये हमारे कंप्लीट। अब रॉन्ग साइड से पूरी सिलाई को उल्टा ही बुनेंगे। यह बेल डाली, हमने सीधा उल्टा बुना और एक बार वापस चले गए। और ये हो गई हमारी छह सिलाइयाँ। अब एक बार फिर से आपके साथ बेल का डिज़ाइन डालेंगे जिससे आप अच्छे से इसको डाल सकें। रेड कलर, एक फंदा वाइट कलर से। यह ध्यान रहे, थोड़ा धागे को आप ढीला रखेंगे और ओवरलैप करते हुए एक धागे के ऊपर से दूसरे धागे को लेकर जाएंगे। एक एक फंदे का आपका डिज़ाइन दो सिलाइयों में डलने वाला यह डिज़ाइन है। मैंने यहाँ पर छः सिलाइयों का गैप किया है, आप चाहें तो इससे कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। यह एक साल के बच्चे के लिए काफ़ी अच्छी कैप बनेगी और इसमें बेबी वूल का यूज़ किया है। यह रेड कलर और यह कॉर्नर का भाई एक दस फंदे जिन्हें अब हम उल्टा बुनेंगे। अब हम इनको प्रॉपर जैसे पहले हमने बुना था सीधा उल्टा, सॉरी दस फंदे उल्टे ऐसे ही बुनेंगे और रॉन्ग साइड से भी इन दस फंदों को उल्टा बुनेंगे। नौ और एक ये आपका डिज़ाइन वाला एक फंदा और, और अब डिज़ाइन डालेंगे, धागा पीछे करेंगे, वैसे ही एक फंदा रेड कलर से और वाइट कलर से। रेड फंदे को रेड कलर की वूल से ही बुनेंगे और वाइट कलर के फंदे को वाइट कलर से ही बुनेंगे। वाइट कलर, एक रेड कलर से बुनाई, और ऐसे करते हुए वाइट एंड रेड एक एक फंदा हम सेकंड बेल को भी कंप्लीट करेंगे और एक बार अभी और उन छह सिलाइयों को आपके साथ बुनेंगे। या फिर से वही सीधी सिलाई डिज़ाइन के बाद की पहली सिलाई जिसे हम सीधा बुन रहे हैं। सॉरी, ये एक अभी और फंदा सीधा ही बुनेंगे और धागा अपनी ओर करके दस फंदे, वही दस फंदों को अब हम उल्टा बुन रहे हैं। यह सीधा उल्टी हमने सिलाई बुन ली है। अब फिर से यह तीसरी सिलाई जो हम सीधी बुनेंगे, आपको टर्न एक बार और बता देती हूँ। यह लीजिए, मैंने बुन ली है और उन दस फंदों के पास हम आ गए हैं। जैसे नीचे हमने किया था तीसरी सिलाई में बैक करके उल्टी बुनी थी और फिर पांचवी और छठी सिलाई बुनी थी। ऐसे ही करते हुए हम छः छः सिलाइयाँ बुनेंगे। छः सिलाई में से तीसरी सिलाई में हम दस फंदों से पहले बैक हो जाएंगे और उसे उल्टा बुनेंगे। यह देखिए, धागे को टाइट रखेंगे और उल्टी सिलाई को उल्टा बुनेंगे। यह हमारी चौथी सिलाई है। इस फोर्थ रो को हम टर्न हो गए हैं। यह हमारा ऐसे ही हम हर छह सिलाई में से तीसरी सिलाई में टर्न होंगे और इन लाइंस को हमने दस फलियां डालकर यह कंप्लीट कर लिया है। दस बार मैंने ये बेल डाली है। अब वाइट कलर अटैच कर लिया है और यह देखिए हर सिलाई में बैक किया हुआ है। यहाँ पर भी आइए सीधी साइड से वाइट कलर से बुन रहे हैं। यहाँ अब हम प्लेन सीधा उल्टा ही बुनेंगे। सीधी सिलाई बुनते हुए हम आ गए हैं उन्हीं दस फंदों के पास जिन्हें हम रेड कलर से बुनेंगे और वाइट कलर को वहीं पर रोक देंगे। तीन, इन फंदों को बुनते जाएंगे। रॉन्ग साइड से पहला फंदा उतारेंगे और उन फंदों को उल्टा बुनेंगे। चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ और ये दस। लाल धागे को इधर करके वाइट को लेंगे और थोड़ा टाइट करेंगे और वाइट कलर से उल्टी सिलाई बुनेंगे। इस तरीके से हम सीधी उल्टी 56 सिलाइयाँ मैंने ये डाली हैं और इसकी गोलाई 16 इंच बनी है। ऐसे ही इन लाइंस के बाद ये जो वाइट बुनाई है ये 56 लाइंस डाली है मैंने। यह देखिए, यह हमारा बनकर प्लेन तैयार, डिज़ाइन तैयार। आप इसे एक बार इस तरीके से फोल्ड करके भी देख लीजिएगा। यह डिज़ाइन और दूसरी साइड प्लेन, एक नया स्टाइल। और आप बंद करेंगे, दो फंदों का एक करेंगे और फंदे को वापस सिलाई पर चढ़ाएंगे, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे, वापस सिलाई पर करेंगे, दो फंदों का एक फंदा बुनेंगे, दो का एक करते हुए वाइट कलर के फंदों को हम वाइट कलर की ऊन से ही बंद करेंगे। दो का एक फंदा वापस, दो फंदों का एक फंदा। धागे को थोड़ा ज़्यादा काट लेंगे और यहीं से वाइट कलर को लूप में से निकालकर बंद कर देंगे। यह धागा हमारी कैप को सिलने के काम आएगा और बाकी फंदों को रेड कलर से हम बंद करेंगे। इन दस फंदों को सिलाई से बंद करेंगे और ऊपर के फंदों में सुई में धागा डालकर कैप को सिलेंगे। ये दस फंदे हम यहीं बंद कर देंगे और ये हमने धागा डाल लिया है। एक एक फंदे को, ये जो चेन की लुक है, आप इन्हें एक एक चेन को सुई में करेंगे। यह देखिए, बहुत सफाई से आपकी कैप बंद होगी। इजीली आपका धागा फंदों में से निकल जाएगा। स्ट्रेचेबल भी पूरी।
एक एक फंदे से सुई निकालते जाएंगे और पूरी कैप को इसी में पिरोकर ऐसे सुई बाहर, धागा यह देखिए पूरी कैप में, और इसको धीरे धीरे इकट्ठा करेंगे और बैक साइड से उन फंदों में से सुई को निकालते हुए एक से दो बार गोलाई में इसे पक्का कर देंगे। यहाँ पर दो बार आप इसमें से ज़रूर करिएगा, इसे टाइट भी रहेगी। और बाकी को अब रेड कलर से सिलना शुरू करेंगे। दोनों साइडों से एक एक टांका लेंगे, एक एक चेन में से रेड कलर निकालेंगे, रेड कलर को रेड कलर से बंद करेंगे, यह देखिए, और वाइट कलर, यह आपकी कैप तैयार। और इस वाइट में बाद में करेंगे, अगर आप यहाँ पर कोई पैच या डिज़ाइन बनाना चाहें वो लगाने के बाद आप वाइट कलर से बुन लीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया और लाइक शेयर एंड कमेंट करना।